लेटेस्ट News के लिए सब्सक्राइब करें और News अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।
नमस्कार मित्रों, सच्चे प्यार को पाने के विशेष उपाय। विशेष करके यदि आपको सच्चा प्यार का पाना है, सच्चे प्यार की अभिलाषा करते हो, सच्चे प्यार की इच्छा करते हो, तो इस उपाय को अवश्य करें। आचार्य पंडित श्रीकान्त पटैरिया, ज्योतिष विशेषज्ञ, किसी भी प्रकार की समस्या ज्योतिषीय सलाह के लिए nine one three one three six six four five three इक्यानवे इकतीस छत्तीस चौंसठ तिरपन पर संपर्क करके सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान पाइए। सच्चे प्यार को पाने के उपाय। दोस्तों, आप किसी से प्यार करते हैं और उस व्यक्ति के प्यार को पाने के लिए आप हर संभव प्रयास करके थक चुके हैं, तो अब आपकी सारी समस्या दूर होगी, क्योंकि आज हम सच्चे प्यार को पाने का उपाय लेकर आपके समक्ष आए हैं। आइए जानते हैं, सुनते हैं उन उपायों के बारे में जिनको आप अपने जीवन में अपनाकर खुशी-खुशी अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं और अपने प्यार को भी पा सकते हैं। सच्चे प्यार को पाने का उपाय। दोस्तों, हर इंसान के जीवन में प्यार का बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर जीवन में प्यार ना हो तो व्यक्ति कभी भी खुश नहीं रह सकता। प्यार ही वह अनमोल चाबी है जो हर रिश्ते को जोड़ कर रखता है। ऐसे में अगर आप किसी के सच्चे प्यार में पड़े हुए हैं मगर आप उनसे अपने प्यार का इजहार नहीं कर पा रहे हैं, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। आज जो भी उपाय हम आपके लिए लेकर आए हैं यह आपके लिए लाभकारी साबित होगा। बस आप ध्यानपूर्वक हमारे द्वारा प्राप्त कराए गए उपायों को पढ़िए और सुनिए विशेष रूप से और समझिए, अपने जीवन में अवश्य अपनाएं। दोस्तों, वास्तुशास्त्र में कुछ ऐसे उपाय हैं जिनको आप अपनाकर सच्चे प्यार को अपने जीवन में पा सकते हैं। दोस्तों, आपको क्या पता है, जन्मतिथि में उपस्थित पंचम भाव के अनुसार व्यक्ति को उसका प्यार मिलता है? ऐसा हम नहीं, वैदिक ज्योतिष आचार्यों का कहना है। व्यक्ति के जीवन में प्यार में रुकावटें तभी आती हैं जब व्यक्ति के पंचम भाव में किसी ग्रह का बुरा प्रभाव पड़ा होता है। अगर आपके ग्रह नक्षत्र में पंचम भाव किसी ग्रह का बुरा प्रभाव पड़ता है, ऐसे स्थिति में आप अपने प्रेम जीवन में समस्याओं का सामना कर सकते हैं। इसलिए दुनिया में बहुत से लोगों को सच्चा प्यार कभी भी नहीं मिल पाता है ग्रहों के कारण। वैसे प्रेम विवाह तभी संभव होता है जब आपके जन्म कुंडली का सप्तम भाव सख्त होता है, अच्छा होता है, और यही सप्तम भाव पंचम भाव के साथ मिलकर आपका विवाह प्रेम विवाह के रूप में संपन्न कराता है। विशेष रूप से इस ग्रहों का इस स्थान में ग्रहों का प्रबल होना बहुत जरूरी होता है। यदि ग्रहों का प्रबल होना जरूरी नहीं होता तो ये मान के चलिए आपको सफलता प्राप्त नहीं हो पाती। कहने का तात्पर्य हमारा यहाँ यह है कि पंचम भाव और सप्तम भाव में ग्रहों का प्रबल होना अनिवार्य है, जरूरी है, तभी आपको सच्चा प्यार मिल सकता है, तभी आपको सच्चा प्यार प्राप्त हो सकता है। यदि ग्रह वहां पर कमजोर हैं तो लाख कोशिश, लाख परिश्रम करने के बाद भी आपको निराशा ही मिलेगी। इसीलिए पंचम भाव और सप्तम भाव का विशेष अध्ययन करा कर ही अपने विवाह क्षेत्र में अगर आप आगे हाथ बढ़ाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा, आगे बढ़े तो ज़्यादा बेहतर होगा सच्चा प्यार पाने के लिए। अगर आपके ग्रहों में राहु बहुत शक्तिमान है, शक्तिशाली है, यही राहु आपको प्रेम विवाह तक ले कर जाएगा, क्योंकि राहु कोई ऐसा वैसा ग्रह नहीं है। राहु को कोई ऐसा वैसा ग्रह नहीं समझना। राहु जिस भी राशि के साथ होता है, जिस व्यक्ति के साथ होता है, वह उसके जीवन में खुशियां ही खुशियां लाकर रहता है, प्रेम को चरम सीमा तक भी पहुंचाता है। आप जानते हैं उपायों के बारे में, जिनके बारे में ज्योतिष लोग बताना बताया करते हैं, जिसको आप भी अपने जीवन अपनाकर बेहद सुखमय जीवन बिता सकते हैं। चलिए जानते हैं उन उपायों के बारे में जिनको आप अपनाकर सच्चे प्यार को पा सकते हैं। आपके कुंडली में मौजूद शुक्र ग्रह को आपको ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत करना है। इतना ही नहीं, अगर आपके जन्म कुंडली में पंचम भाव कमजोर पड़ता है तो उसे कमजोर से शक्तिशाली बनाने के लिए आपको हर संभव प्रयास भी करना है। लव बर्ड्स के छवियों का अपने आप को बहुत महत्व होता है। अगर आप अपने जीवन में सच्चा प्यार पाना चाहते हैं, अपने घर की दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर लव बर्ड की छवि टांग कर रखें, इससे आपके जीवन में सच्चे प्यार का आगमन होगा। अगर आप अपने जीवन में सच्चे प्यार को पाना चाहते हैं, उस प्यार को मरण अवस्था तक साथ में रखना चाहते हैं, तो अपने घर में साफ सफाई हमेशा करते रहें। अगर आपके घर के पूर्ववर्त कोण में कचरा जमा होगा तो इसका दुष्प्रभाव आपके प्रेम पर पड़ेगा, आपके सच्चे प्यार पर पड़ेगा। अगर आपके घर के दक्षिण पश्चिम कोण में शौचालय या फिर किचन है तो इसके कारण भी आपके प्रेम संपर्क में बाधा विघ्न आ सकता है। इसलिए अगर आपके घर का शौचालय या किचन दक्षिण पश्चिम कोण की ओर है, जल्द ही जल्द उनकी दिशा को बदल दें, इससे आपके जीवन में प्रेम बाहर होगा। अगर आपके पास आपके प्रेमी या आपकी प्रेमिका का तस्वीर है तो आप उस तस्वीर को उत्तर दिशा के कोण में टांग कर रखें, इससे आपके जीवन में प्रेम कभी भी बाधा दृष्ट नहीं होगा तथा आप खुशी खुशी अपने प्रेम या प्रेमिका के साथ अपना जीवन यापन कर पाएंगे। इसके अलावा आप भगवान शिव का सोलह सोमवार का व्रत रखें, इससे भगवान शिव आपसे प्रसन्न होंगे और आपको उपहार में सच्चे प्यार प्रदान कराएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आपको सच्चा प्यार मिल जाए, और आपको इस बात का भी ध्यान रखना होगा, आपका जो बेडरूम है वह पूर्व दिशा की ओर नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा है तो जल्द ही जल्द बेडरूम कोना बदल दीजिए, उत्तर दक्षिण पूर्व में ही अपना बेडरूम रखें, इससे आपके जीवन में सच्चा प्यार मिलेगा। आपको सच्चे प्यार को पाने के लिए अपने घर के वातावरण को भी शुद्ध रखना होगा, अपने परिवार शांति रखनी होगी, क्योंकि अगर आपके घर का वातावरण सुख एवं शांति से भरपूर नहीं है तो इससे भी दुष्प्रभाव आपके सच्चे प्यार पर पड़ सकता है। इसलिए इस बात का अवश्य ध्यान रखें।
आपके घर का वातावरण शुद्ध और पवित्र हो एवं शांत अवश्य हो। ज़्यादा अच्छा परिणाम पाने के लिए आप गौरीशंकर रुद्राक्ष को भी धारण कर सकते हैं। रुद्राक्ष में बहुत शक्ति होती है और रुद्राक्ष पहनने से आपकी हर मनोकामना भी पूरी हो सकती है। लेकिन रुद्राक्ष ओरिजिनल पहनना, धोखे से भी डुप्लीकेट रुद्राक्ष नहीं पहन लेना। अगर आप सच्चे प्रेम की तलाश में हैं तो अवश्य आप गौरीशंकर रुद्राक्ष को धारण कीजिए, आपको जल्द ही सच्चा प्यार आपके जीवन में मिलेगा। आप जिससे प्यार करते हैं उस व्यक्ति को कभी भी भूलने से काला वस्तु ना दें। मतलब जिससे आप प्यार करते हैं, जिसको आप भरपूर रूप से चाहते हैं, उसको भूलकर भी काला वस्तु दान ना दें, ना दें उसको विशेष रूप से ध्यान देना। आपके प्रेम संपर्क में बाधा पड़ सकती है, इसलिए काली चीज को देने से बचें एवं खुशी खुशी अपना जीवन यापन कीजिए। दोस्तों, तो यह थे वह सारे आसान उपाय जिनको आप आसानी से अपने जीवन में अपना सकते हैं एवं खुशी खुशी आपके जीवन में प्यार का आगमन करवा सकते हैं। प्यार कोई चीज़ नहीं है, मतलब प्यार कोई चीज़ नहीं है जिसे बाजार में खरीद लिया जाए, इसे अर्जन करना पड़ता है, इसे पाना पड़ता है, कहीं खरीदने पे नहीं मिलता। लेकिन ध्यान देना, यह उपाय आपको तभी लाभ देंगे जब आपके ग्रहों की स्थिति सही हो, आपके ग्रहों की स्थिति बलवान हो। हमने आपको अर्जन करने के तरीके आज बताए हैं। हम आशा करते हैं आपको यह सारे तरीके पसंद आए होंगे तथा आसान लगे होंगे, अच्छे लगे होंगे। आप अपने जीवन में इन तरीकों को जरूर अपनाएं और सच्चे प्यार को अवश्य अपनाएं तथा सच्चे प्यार को अवश्य पाएं। इन उपायों को अपनाकर किसी भी प्रकार की समस्या समाधान के लिए आचार्य पंडित श्रीकान्त पटैरिया ज्योतिष विशेषज्ञ जी से सीधे संपर्क करें। Nine one three one three six six four five three, इक्यानवे इकतीस छत्तीस चौंसठ तिरपन पर संपर्क करके सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान पाइए। जय बाबा काशी विश्वनाथ जी की।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.